अगली खबर आ रहे हैं मध्रप्रदेश के रिवाजीने से जहां सिटी कोथवाली थाना छेत्र अंतरगत कट्रा मोहले में बीती रात पूर्म महापौर राजेन तामरकार के घर में सौट सर्किट से तीन मंजिल के घर में भीशड आग लगी मौके पर सिटी कोथवाली पुलिस एवं सिविल लाइन थाना प्रभारी हितेन नात सर्मा पहुँचे और फायर ब्रिगेड एवं इस्थानी जनों की मदद से आग पर काबू पाया पूर महाप और राजेन तामरकार द्वारा बताया गया कि यह आग लगभाग सौट सर्किट से लगी है स्थानी जनों एवं पुलिस की मदद से आग पर काबू पाया गया है लगभाग लाखो रुपै का नुकसान भी हुआ है चोलो में लोग लाखचिर वाल्ग पर करेंद निए AI भी हुआ है सबेंड़ेज प्रम पर कोहिए व्राव मंद से लोगी है कि यह वाट क्रमांग 29 कट्रा पालेंटूला पूर महापाउर आधर्णी सिरायन तामरकार जी के घर में आग लग गई यह आग के इसका कारण भी तो नहीं पता है लेकिन पुलिस मौजूद है के कारणों का पता लगाएगी लेकिन इसमें कोई जन हानी नहीं हुई है लेकिन धन हानी हुई है घर में आग लगी हुई है पूरी बिल्डिंग स्ट्रिक्चर उनका खराब हो गया है और यह करीब अब नुक्सान का अकलन तो देखिए बाद में हो पाएगा चुकि अभी आग लगी हुई है बराबर नगा नियाम का अमला लगा हुआ है वर्दवान महापार जी अजय मिस्रा बाबा जी से जैसे हमको पता चला संपर किया गया आप तामरगार जी ने हमको फोन किया तो हम ने तकाल महापारी संपर किया उन्होंने फायर बिगेट भेजा और पूरी घटना की जानकारी ले रहे हैं नजर भी बनाई हुए है काबually पाए गये है पालिया गये लिकिन थोड़ा भूत अब कभी आलमारी की आग नहीं वूत रहे है अलमारी के आममें एक बराबर लगी हुई किसका मैं राम प्रकास्ति वारी डेडू पूर पार्शत नगरपाली करिंगम रीवा प्राप्त हुई थी कि राज इंताम रकार जी के घर में आग लग गई है ततकाल बरिष्ट दिकारियों के मार्ग दर्शन प्राप्त हुआ और फायर बिगेट के साथ सिविल लाइन और को जाने का काम शुरू हुआ है लगभग आधे घंटे के कड़ी मसक्कत के बाद आगपिकाबू पालिया गया है अभी तक जो कारण ग्यात हुआ है उसमें प्रतीत हो रहा है कि सार्ट सर्केट से निश्चे तोर प्याग लगी होगी कोई जन्हानी नहीं है सामान का नुक्सा सब्सक्राइब में एक सुरो के मैफिल सजाने जिसका नाम है उडा शाम गजल एक शाम सूफी संगीत के नाम में अपने प्रस्तोती देने के लिए तो हम चाहते हैं कि आप सभी आए वहाँ पे इस संगीत में शाम का हिस्सा बनने के लिए और हम दोने स्पेशली थैंक्स ब प्रस्तों